Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। सो friends, आज हम इस video में जानेंगे अगर आप college में टीचर बनना चाहते हैं, जिसको हम कहते हैं lecturer या assistant professor या professor की जॉब आप लेना चाहते हैं college में, college स्टूडेंट को आप टीच करना चाहते हैं, तो क्या पूरी प्रोसेस रहती है, आप किस तरह से lecturer आप बन सकते हैं या assistant professor, या हम कहें कि आप college में professor kaise bane सकते हैं, क्या पूरी प्रोसेस रहती है, क्या एलिजिबिलिटी रहती है, आपको क्या-क्या क्राइटेरिया कंप्लीट करने होते हैं। सो ये सारी जानकारी आज हम इस video में स्टेप बाय स्टेप क्लियर करेंगे और आपको अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगी, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले हम यहाँ पर जान लेते हैं कि अगर आप college में टीचर बनना चाहते हैं, अगर आप professor बनना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पर आपको क्लियर कर दूं कि professor की जो पोस्ट रहती है वो आप डायरेक्ट नहीं ले पाते हैं। Professor की जॉब आपको डायरेक्ट नहीं मिलती है। पहले आप यहाँ पर assistant professor बनते हैं, lecturer बनते हैं, assistant professor बनते हैं और उसके बाद प्रमोट किए जाते हैं। प्रमोशन के बाद आप professor बनते हैं। सो, अगर आप professor बनना चाहते हैं तो इसके पहले कुछ प्रोसेस रहती है, वो आपको कंप्लीट करनी होगी। मीन्स अब हम स्टार्ट करते हैं कि अगर आप college में टीचर बनना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा। स्टेप बाय स्टेप हम सारे पॉइंट्स क्लियर करते हैं। सो सबसे पहले आप ट्वेल्थ पास करेंगे। आपको जिस भी सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है आप उसी सब्जेक्ट को चूज़ कीजिए, क्योंकि आगे चल के आप उसमें स्पेशलाइजेशन करते हैं तो आपको उसमें हेल्प मिलती है। तो ट्वेल्थ में आप जिसमें इंटरेस्ट रखते हैं आप उस सब्जेक्ट से आप अपना ट्वेल्थ पास आउट कर लेंगे। एंड इसके बाद आपको अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करना होगा। ग्रेजुएशन में आप बीए, बीएससी या बीकॉम जिस भी सब्जेक्ट से आपने ट्वेल्थ पास आउट किया है उसी के बेस पर आपका ग्रेजुएशन रहेगा। सो आप अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेंगे। कितनी भी परसेंटेज इसमें आती है ये कोई मायने नहीं रखेगा। अब हम नेक्स्ट देखेंगे, ग्रेजुएशन के बाद आपको करना होगा पोस्ट ग्रेजुएशन, पीजी आपको करना होगा। आप अपनी ग्रेजुएशन के बेस पर जो भी आपने किया है एमए, एमएससी या एमकॉम आप कर सकते हैं, लेकिन पोस्ट ग्रेजुएशन में आपका मिनिमम परसेंट 55 होना चाहिए। मिनिमम 55 है, लेकिन जो रिजर्व कैटेगरीज रहती हैं वहाँ पर उनको रिलैक्सेशन दिया जाता है 5% का, तो 50% या 45% तक का रिलैक्सेशन मिल जाता है। सो, अगर हम जनरल कैटेगरीज को देखें तो मिनिमम 55% के साथ आपका पीजी पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट होना ज़रूरी है। सो, इस तरह से आपको आपका ट्वेल्थ पास करना है, उसके बाद आपका ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट करना होगा। इसके अलावा भी कुछ कंडीशंस हैं, आपको कुछ एग्ज़ाम क्लियर करने होंगे, जैसे कि नेट एग्ज़ाम रहेगा जिसको हम ugc net कहते हैं। ये एग्ज़ाम आपको देना ज़रूरी है। जब आप ये क्वालिफाई कर लेते हैं तभी आप किसी गवर्नमेंट college में अप्लाई कर सकेंगे। अब हम देखते हैं कि ugc net कौन दे सकता है, कौन इसके लिए क्वालिफाई रहते हैं। तो जिनका जो स्टूडेंट है जिन्होंने मास्टर डिग्री की हुई है और जिनके मिनिमम परसेंटेज 55 है मास्टर डिग्री में आपके पीजी में, वो कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। जनरल कैटेगरीज के लिए है, जैसा कि मैंने बताया रिजर्व कैटेगरीज को यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया जाता है।
सो, अगर आपका 55% मिनिमम है तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अब अगर हम नेट के बारे में देखें तो नेट का जो हिंदी में अगर हम कहते हैं राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा means national level eligibility test है ये, और ये यूजीसी के द्वारा कंडक्ट कराया जाता है। साल में दो बार ये एग्ज़ाम लिया जाता है, जून और दिसंबर में। तो अगर आप College में टीचर बनना चाहते हैं तो आपको ये देना ज़रूरी है, क्वालिफाई करना ज़रूरी है और ये आप साल में दो बार इसके लिए आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं, एग्ज़ाम रखा जाता है, आप ये एग्ज़ाम दे सकते हैं अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन है मिनिमम 55% मार्क्स के साथ। नेट क्या है, किस तरह से इसका एग्ज़ाम पैटर्न रहता है, किस तरह से सिलेक्शन प्रोसीजर या एग्ज़ाम किस तरह से आते हैं, कौन-कौन से टॉपिक पर आपसे क्वेश्चन किए जाते हैं, ये एक अलग टॉपिक है और इस पर मैं सेपरेट वीडियो अपलोड करूंगी। अगर आप इस पर वीडियो चाहते हैं कमेंट कर दीजिएगा, जल्द से जल्द मैं वीडियो अपलोड करने की कोशिश करूंगी। सो, अगर जो स्टूडेंट नेट क्लियर कर लेते हैं वो एलिजिबल रहते हैं गवर्नमेंट कॉलेज में अप्लाई करने के लिए। जहाँ भी वैकेंसीज आती हैं गवर्नमेंट कॉलेजेस में lecturer के पोस्ट के लिए आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं, आप वहाँ पर आवेदन कर सकते हैं अगर आप ugc net clear कर लेते हैं। आवेदन करने के बाद आपका जिस कॉलेज में आप आवेदन कर रहे हैं lecturer के लिए या College teacher के लिए, वहाँ पर आपका टेस्ट लिया जाता है, इंटरव्यू लिया जाता है और वो क्लियर करने के बाद आप वहाँ पर जॉब ले लेते हैं, एज अ lecturer आपकी जॉब मिलती है। सो, ये तो थी प्रोसेस lecturer बनने की। अगर आप lecturer बनना चाहते हैं college में टीचर बनना चाहते हैं तो क्या प्रोसेस रहती है। अब हम बात करेंगे professor की या assistant professor की, आप किस तरह से बन सकते हैं college में। तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, professor आप डायरेक्ट नहीं बनते हैं, प्रमोट किया जाता है आपको, प्रमोशंस मिलते हैं, उसके बाद आप professor बनते हैं। लेकिन उसमें भी कुछ कंडीशंस होती हैं, जैसे कि अगर आप बनना चाहते हैं professor तो उसके लिए आपको क्या ज़्यादा जो हर क्वालिफिकेशन की ज़रूरत रहती है या आप इसी बेस पर बन सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको बताऊँगी, अगर आप professor बनना चाहते हैं college में तो आपका पीएचडी आपको करना होगा। पीएचडी ज़रूरी है professor के लिए। जैसे कि अगर आप lecturer की पोस्ट पर भर्ती होते हैं, अगर आपके पास पीएचडी नहीं है तो प्रमोट होकर के आपका professor बनना ये ज़रूरी नहीं है, आप lecturer पोस्ट पर ही रहेंगे क्योंकि professor के लिए पीएचडी होना ज़रूरी है। अब इसके लिए आप क्या करेंगे, जब आप अपना पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेते हैं और आप ugc net के लिए अप्लाई करते हैं या ugc net की तैयारी आप अपने ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ भी कर सकते हैं और जैसे ही आपका क्लियर होता है आप ये एग्ज़ाम दे सकते हैं। लेकिन जब आप पीएचडी की बात आती है तो पीएचडी के लिए आप आवेदन कर दीजिए, क्योंकि पीएचडी अगर आप professor बनना चाहते हैं तो आपको पीएचडी ज़रूरी है। आप पीएचडी के लिए अप्लाई कर दीजिए, आपका पीएचडी चलेगा। और यहाँ पर आप जॉब के लिए अगर आपका नेट क्लियर हो जाता है तो आप जॉब भी ले सकते हैं, क्योंकि एक्सपीरियंस भी ज़रूरी है professor बनने के लिए। मिनिमम आठ से दस साल का एक्सपीरियंस ज़रूरी होता है professor बनने के लिए, assistant professor या professor बनने के लिए। तो इसके लिए आप जॉब भी करते रहिए और साथ में आपका पीएचडी भी होगा, जिससे आप प्रमोशन आपको मिलेगा और आप assistant professor या professor बन सकते हैं।
सो, आपको स्टार्टिंग में करना क्या है, सबसे पहली प्रोसेस है आप अपना पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लीजिएगा, उसके बाद मिनिमम 50% मार्क्स के साथ, और उसके बाद आपको ugc net clear करना है। अगर आप professor पोस्ट तक पहुंचना चाहते हैं तो आप पीएचडी कीजिए, अदरवाइज आप पीजी तक ही आप एज अ lecturer जॉब ले सकते हैं। इस तरह से आप college में जॉब ले सकते हैं, टीचर बन सकते हैं। सो Friends, ये थी सारी जानकारी college में आप किस तरह से टीचर बन सकते हैं या lecturer या हम बोलें professor बन सकते हैं। सो, अगर आपको ये video पसंद आया हो, हेल्पफुल रहा हो, तो video को लाइक कर लीजिएगा और channel को subscribe करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई न्यू video अपलोड करूंगी तो आपको notification टाइम से मिल सकेगा। साथ ही second channel का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, अगर विजिट नहीं किया तो विजिट कीजिए और पसंद आए तो subscribe कर लीजिएगा। Thank you.